उम्मुलंगंग सिंदु सलिलं सलीलं यह शूक विहिंजनकात्म जाया आधायतेने वददाह लंका नमामित्वंपन जलिरंजनें श्री हनुमत्य नमहा श्री भौमायन नमहा नमश्कार स्वागत है आपका आचारेवानी में आचारेविक्रमादित आपके साथ हो राज का विशे है तोला राशी वालों के लिए मंगल का परिवर्तन का योग बन रहा है उसकी स्तिती में परिवर्तन हो रहा है क्या कुछ कर सकता है आपके लिए देखिए तोला राशी आपकी राशी जो है बहुत ही महतुपून राशी है जस्टिस वाली राशी है नियाए वाली राशी है और आपका एक सभाव है कि हर चीज को नियाए के अनुजार तोलना किसी के साथ भी गलत ना होने की भाव रखना या आपके मनुमस्तिक्ष में आम तो पर यदि आपका ल बना नहीं रहेगी तो ऐसे में अब मंगल का परिवर्तन होने जा रहा है मंगल महाराज बहुत वर्षों बाद इस परकार का योग बना रहे हैं कि काफी लंबे समय तक मंगल रहेंगे अस्त का मतला पर निस्तेज रहेंगे मंगल शक्ती हीन हो जाएंगे मंगल की शक्ती कम हो जाएगी उसका प्रभाव विशेश प्रकार से नेगेटिव प्रभाव उत्पन होगा ऐसे में मंगल क्या कुछ कर सकते हैं आपको समझने की आवश्क्ता है आप विशेश पर ध्यान लखे कि मंगल का परिवर्तन का योग चल रहा है अस्त हो जाएंगे सूरे के 17 डिगरी के सनिकट आजाएंगे 17 डिगरी में मंगल अस्त हो जाते हैं और जब तक 17 के डिगरी में इधर या उदर रहेंगे तब तक वो अस्त ही रहेंगे यानि दिखेंगे नहीं उनका प्रभाव शुनने दिखाई देगा ऐसे में मंगल का प्रभाव जो है वो विशिश तर पर आपको समझ लेना चाहिए आपकी दाशी में क्या पढ़ने वाला है मंगल साक्षात शिव के अवतार विश्वीर भद्र है जो भवान के पसीने से प्रत्वी पर गढ़ने से उत्पन हुए थे और उन्होंने दख का यगिस्त विद्वन्स किया था उसके भवान शिव के आशिरवात से वो अकाश मंडल में थे मंगल का जम माना जाता है मंगल वार और चतुर्थी जब हो सयोगो तब मंगल मंगल वीर भद्र है धरती पूत्र है और भवान शिव के अनिश्ती उत्फन हुए तो मंगल शुब गर है मंगल का रग गरहे है इस बात का ध्यान रखें मंगल साहस के पृत्जीक है तो कुछ लोग मंगल के लिए विभिन्द प्रकार की बाते उत्पन करते हैं कि मंगल सेनापती हैं, साहस के परतीक हैं अगर मंगल कमजोर हो जाए तो यह आपका साहस आपका साथ छोड़ सकता है आपकी हिम्मत थोड़ी कम हो सकती है आपके अंदर जो आगे बढ़के काम करने की इच्छा है वो कम हो सकती है भागे के खेल बिकड़ सकते हैं इस बात का ध्यान लगिए मंगल आपकी राशी के अनुसार से कहां के स्वामी है? सब्तम के और दूतिय के सब्तम भाव विश्यष्वार पे दांपत्ति जीवन का भाव माना जाता है जीवन साती का भाव माना जाता है वेपार का भाव माना जाता है वहीं दूतिय भाव धन का परिवार का कुटुम्ब का भाव माना जाता है वेपार का ट्रेडिंग का भाव माना जाता है और तो और मारक भाव भी माना जाता है आपका विशिश्टर पर मारकेश मंगल है ऐसा भी ग्रह युग दिखाते हैं और दुतिय स्तिति में तुला राशी बालों को बहुत ज़्या सावधान नेराची मंगल के नुसार से तो ए सब्सक्राइब करें और वहां आपके साहस पर आपकी संपर्कों में कहीं ना कहीं सेन लगा सकते हैं तो ध्यान रखते हुए आपकी चीजों में अलर्टनेस कम होने के वज़े से कहीं न कहीं नुक्सान का यूग बन सकता है यह मंगल का प्रभाव आपके लिए है तो विश आपको विशेश दार पर कोशिश ये करनी है कि आप अच्छे लोग की सेवा करें जरूत मंत लोग की सेवा करते रहेंगे तो बहुत सुन्दर होगा एक उपाय हम आपको बता रहे हैं यह अवश्य करने का प्रयास कीजगा मंगल आपके संपर्कों में आपके प्रभाव को बड़े लोगों के बीच में नेगटिव कर सकते हैं जो बने बनाए काम में बिगार सकते हैं आपके प्रभाव को शुन्ने कर सकते हैं आपकी अच्छी सेंद्र को अच्छी जो आपका परसुना बना हुआ है लोगों के बीच में उसको खराब करने का प्रयास कर सकते हैं च किसी कोई रास्ते में कोई विक्षुक मिल जाए तो उसको कुछ जो अपने सामर्द कर सकते हैं वो करने का प्रयास किजिए तो शाम के समय भवान शंकर के मंदिर में जाकर उनका अभीशेक कर लिया किजिए यह बहुत सुंदर उपाय है इसके द्वारा मंगल का प्रभाव आ तीर अक्टूबर से लेका 17 नवंबर तक मंगल तुला राशी में रहेंगे आपकी में मुख राशी आपके लगन में उपका प्रभाव उत्पन रहेगा ऐसे में विशुषतर पर समस्या उत्पन कर सकते हैं आपके दांत समंधिर रोग दे सकते हैं सबसे पहले तो दांतों कामें कोई दुस्सास भारा कारे आपको नहीं करना चाहिए दुस्सासवारे कारे की तरफ आपको बढ़ सकते हैं और एक बात ध्यान रखी का कुछ फकड किसम के लोग होते हैं वह आपको नुकसान पहुचाने का कारे कर सकते हैं उनके साथ ज्यादा आनद रहेगा जिनको की योग बन सकते हैं आपके सम्झ्द उनकी से खराब हो सकते हैं आपके कारण से आपका जो परभाव है उन पर भारी पड़ सकता है यह आपको ध्यान रखने की सब्सक्राइब ने हनुमाँ जी का पार्ट कर लोग नोग सकते हैं इसा पर चेल के सबस्क्राइब से hy TL ये आपके स्वास्थ की सम Simon से उत्तम नकिर सकते जो लोग आपको कहते हैं कि आपके आने से हमारे काम बन जाते हैं ऐसे में लोग नेगटिव हो सकते हैं इसके नेगटिव प्रभाव है यानि आपके ओरा में ऐसे नेगटिव प्रभाव हो सकता है कि लोगों को लगेगा कि आपका सानित प्राप्त करके उनको थोड़ा नुक आपको motivate रखेंगे, जितने अपने जीवन साथी को प्रसन रखने का प्रयास करेंगे, उतना आपकी किस्मत आपको साथ देगी, यह सबसे बड़ी आ उपाए, इसको अवश्य करने का प्रयास कीजे, यह सुन्दर रहेगा, आपको ध्यान रखते हैं, आपको विशेशतर पर अगश्ट से दूर करने की युग बन सकते हैं, ऐसे में विशेशतर पर अपनी सबसे अंदर positivity, नेगिटिव विचारों को त्यागने का प्रयास करें, लोग, साधू चलत बजार में, हादी चलत बजार में कुत्ता भौंख हसार, जो लोग बोल रहे हैं, उनको बोलने कीजे, आप अपनी चाल में मस रहते हुए काम करने का प्रयास कीजे, थोड़ा सा ध्यान रखें इस बात का, तो आपके सबसे शेश्ट उपाए हम आपको बताने का प्रयास करें, मंगलवार के मंगलवार, हर्मान जी की मंदिर में जाकर हर्मान जी को चोला चड़ा दिया क कीजे, यह उपाए करेंगे तो बहुत सुंदर तरीके से आपको लाप राप्त हो सकता है, उसके बाद 28 दिसंबर से लेकर करीकवरी 16 जनवरी तक मंगल जो परिवर्तित हो के धनुराशी में चलेंगे, और ऐसे में यह मंगल का प्रभाव आपके लिए बड़ा विचित प् प्रभाव आपको विशेशतर पर ध्यान रखना है, आपको जवर्दस्ति दुसास कर सकते हैं, जाकर किसी अपने उकात से बड़े विक्ती के साथ बैल से भिड़ सकते हैं, यानि अपने आप मुसीबत को दावत खुद दे सकते हैं, इन सब दुसास करने से बचना का प्रय प्रयास करें, नहीं तो कुछ दिकत होने के योग बन सकते हैं, इन सब बातों को ध्यान रखते हुए आप काम करेंगे तो बहुत सुन्दर तरीके से, आप कोशिश करें, नित्यपती हनुआन जी का पार्थ, हनुआन चलिसा का पार्थ, इसमें करने का प्रयास कीजिए, इ इन सब के अनुसार से चलेंगे, तो बहुत सुन्दर तरीके से आपके ग्रहों का प्रभाव, जोतिश यही समझाता है, कि आपके अनुसार क्या कुछ होने की योग है, कैसे आप उसको परिवर्तित कर सकते हैं, इसके बाद भी आपकी राशी तो हमने बता दी, लेकिन आप संबर्ख साथ के अपनी क्वरीज कुछांत कर सकते हैं,